पी एम मोधी पर सीधा हमला अदानी, OBC और जेव कत्रा, राहूल गांदी के चुनाबी भाशनों में ये मुद्धे समार, विदानसभा चुनाब के वेच राइस्थान का सियासी पारा लगातार बढ़ रहा है, भाजपा और कॉंग्रेस की नेता एक दूसरी पर जम कर हमला ब पहले कॉंग्रेस भाशपार ने चुना में पुरी ताकत जोग दी है, दोनों ही पार्टियों के बड़े नेता प्रदेश में दूहाधार चुना परचार में जुटे हैं, राहूल गांदी एक दिन में तीन-तीन सबाई कर रहे हैं, और पी-एम मोधी पर सीधा हमला बोल र ही है, अदानी का नाम लेकर भी पी-एम मोधी पर निशारा साधा जा रहा है, राहूल गांदी पनवती शब्द का इस्तिमाल भी कर चुके हैं, 15 लाक रुपए को लेकर पी-एम को जूटा बता चुके हैं, कॉंग्रेस साथ गारंटियों के अलाबा तमाम गोश्टनाओं क लेकिन पार्टी के श्टार परचारक राहूल गांदी की चुनाओं में अन्यमुद्दे भी चाय हुए हैं, आईए इन्हें जानते हैं दो दिन में दो बड़े बयान, कॉंग्रेस निता राहूल गांदी ने गंगा नगर में कहा, मैं आपको 15 लाक वाला जूट नहीं बोल दूँगा, वो नरेंदर मोदी जी बोलते हैं, उन्हें बोलने देजिए, राहूल गांदी ने एक सभा को समोधित करते हुए कहा, PM का मतलब है पनौती मोदी, उन्होंने विश्व कप के फाइनल मैच का जिक्र करते हुए कहा कि हमारे लड़की अच्छा खासा वर्ल्ड एक समान होते हैं, इसमें उध्योपती अदानी का नाम लेकर PM नरेंदर मोदी और क्रह मंतरी अमिर्चा पर सीधा हमला बोलते हैं, इसे लेकर वे जेव कत्रे की कहानी लगभग हर सभा में सुना रही हैं, कहते हैं जेव काटने के लिए तीन लोग आते हैं, एक जेव कत्रा ध्यान भटकाने की कोशिश करता है, दूसरा पीछे से आकर जेव कारता है, तीसरा खड़ा होकर देखता रहता है, और आकरमर करने की फिराक में रहता है, जेव कत्रे की तरह ध्यान भटकाने वाले प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जेव काटने वाले अदानी हैं, और मारने वाले कामिशा हैं